Hi students, I am Anand Jha और आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ हिस्ट्री का chapter number 1 for class 6। तो ये वीडियो किन स्टूडेंट्स के लिए? ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए है जो अभी करेंटली class 6 में है, पढ़ाई कर रहे हैं अपने हिस्ट्री सब्जेक्ट्स को, और दूसरे उन स्टूडेंट्स के लिए हैं जो यूपीएससी के एस्पिरेंट्स हैं और हिस्ट्री में chapter 1 class 6 से स्टार्ट करें। बेसिकली आपके एंशिएंट हिस्ट्री का पार्ट हो जाता है। तो मैंने आपके लिए क्या किया है, बुक के अंदर ही उन पॉइंट्स को हाईलाइट कर दिया है जो प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि प्रीलिम्स के अंदर एंशिएंट हिस्ट्री का काफ़ी वेटेज हो जाता है, एंशिएंट हिस्ट्री के बहुत क्वेश्चंस हमको देखने को मिलते हैं। तो और एंशिएंट हिस्ट्री को मेमोराइज करना बहुत ज़्यादा टफ है क्योंकि हमें, अ, इन चीज़ों को याद करना पड़ता है। तो रिकॉल करने के लिए हमारे लिए ज़रूरी है कि हम चैप्टर को आसानी से रिवाइज कर सके। तो मैंने इस वजह से हाईलाइट कर दिया और इसके बाद आप चैप्टर को 5 मिनट्स में रिवाइज कर सकते हो, गारंटी। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। तो चैप्टर का क्या नाम है? चैप्टर का नाम है what, where, how and when something. तो क्या मतलब है इसका? इसका सिंपल सा मतलब है कि भाई उस टाइम पे जो लोग होते थे वो कहाँ रहते थे, क्या खाते थे, क्या पहनते थे, ठीक है। मतलब हम अपने पास्ट के बारे में जस्ट क्वेश्चन कर रहे हैं इस चैप्टर में, नथिंग एल्स। तो हम थोड़ा सा ओवरव्यू ले रहे हैं अपने पास्ट के बारे में। तो जो सबसे पहला ही टॉपिक के अंदर हेडिंग स्टार्ट होता है वो क्या होता है, what we know about the past. हम अपने पास्ट के बारे में क्या जानते हैं। So there are several things we can find out. मैंने क्या किया यहाँ पे चीज़ों को थोड़ा सा हाईलाइट किया है, uh, मतलब जो आपका टॉपिक है उसमें से मैंने उन पॉइंट्स को लिख दिया जो इंपॉर्टेंट है। अच्छा, एक और बात, जो यूपीएससी के स्टूडेंट्स है, जो class 6 के स्टूडेंट है, दोनों के लिए बात है कि इस चैप्टर को पढ़ने के बाद आप क्वेश्चन आंसर जरूर लिखिएगा। क्यों, मैं आपको बता रहा हूँ, यूपीएससी एस्पिरेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, बिकॉज कि आपका हैबिट बन जाएगा, थोड़ी सी इंग्लिश ठीक हो जाएगी, थोड़ा सा वोकैब ठीक हो जाएगा, वर्ड्स में आप गलती कम करोगे और आपकी मेंस के आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस यहीं से स्टार्ट हो जाएगी। तो साथ के साथ आपको ये काम करना है और class 6 के स्टूडेंट को तो ये चीज़ करना ही है। सो, मैंने पॉइंट यहाँ पे जो हाईलाइट किया जिसके बाद आपका आंसर बन सकता है, there are several things we can find out, what people ate, the kind of clothes they wore, the house in which they lived. मतलब हमने अपने पास्ट के बारे में ये चीज़ फाइंड किया कि भाई लोग क्या खाते थे, लोग क्या पहनते थे, कहाँ घूमते थे, किस प्रकार के घर में रहते थे। We can find out about the life of hunters, herders, farmers, rulers, merchants, priests, craft persons, artist and musicians. हमने अपने पास्ट के बारे में ये जानने की कोशिश की भाई उस टाइम शिकार कैसे करते थे, कौन करते थे, हर्डर्स कौन थे, ठीक है, चरवाहे कौन थे, फार्मर्स कौन थे, किसान कौन थे, किस तरह से किसानी करते थे, ठीक है, रूलर्स कौन थे, किस तरीके से रूल्स करते थे, मर्चेंट्स व्यापारी कौन थे, प्राइस मतलब उस टाइम के पुजारी जो थे, धार्मिक गुरु थे, वो क्या काम करते थे, कैसे प्रचार प्रसार करते थे, क्राफ्ट्स पर्सन जो नक्काशी का काम करते थे, आर्टिस्ट हो गए, म्यूजिशियंस हो गए, किस तरह के गाने बनाते थे, किस तरह के पोएम्स एंड ऑल।
उस टाइम भी लोग बीमार पड़ते थे, उन्हें चोट लगती थी, तो उस टाइम क्या वैदिक उपाय थे, कौन साइंटिस्ट थे। We can also find about the games children's play, stories they heard, the play they saw, the song they sang. उस टाइम वो क्या गाना गाते थे, बच्चे क्या खेलते थे। That's all in this topic, ठीक है। और हम अपने पास्ट के बारे में ये सारी चीजें जानते हैं, ठीक है। तो कैसे जानते हैं ये हमें अभी जानना है, क्योंकि हम अभी हम पढ़ ही रहे हैं स्टार्टिंग फेज पे। So the next topic is, is where did people live. भाई लोग कहाँ रहते थे? सो द रिवर नर्मदा, मैंने यहाँ पे पॉइंट हाईलाइट कर दिया कि सबसे पहला जो फेज स्टार्ट होता है कि प्राप्त ये मतलब मालूम किया गया कि जो नर्मदा रिवर है उस नदी के किनारे सबसे पहले स्टार्टिंग में लोग बसे हुए थे। और वो जो लोग बसे हुए थे ना गाइस, वो बहुत ही ज्यादा स्किल्ड गैदर्स थे। स्किल्ड गैदर्स क्या होते हैं अभी मैं आपको बताता हूँ। तो इस पॉइंट्स को पहले पूरा रीड करते हैं। The river Narmada, people have lived along the bank of this river for several hundred thousand years ago. Okay, some of the earliest people who lived here are were skilled gatherers. Now who is skilled gatherers? What do you mean by skilled gatherers? हम क्या समझते हैं स्किल्ड गैदर कौन है? हमें तो पता चल गया कि नर्मदा रिवर के जो किनारे हैं उस पे लोग बसे हुए थे हजारों लाखों साल पहले की बात है ये। उसके बाद वो जो लोग वहां पे बसे हुए थे ना गाइस, वो बहुत ही स्किल्ड गैदर्स थे। स्किल्ड गैदर्स से क्या मतलब है हमारा? That is people who gather their food, they knew about the vast wealth of plants in surroundings, forests, uh, collected roots, fruits and other forest, uh, हाँ, forest produce for their food. They also hunted animals. क्या मतलब है इसका? मतलब वो जो लोग थे वो बहुत ही स्किल्ड गैदर थे। स्किल्ड गैदर का मतलब है कि वो लोग अच्छे से जानते थे कि हमें खाना कैसे स्टोर करना है, कहाँ से मिलेगा, कैसे खेती करनी है, ठीक है। ये लोग अच्छे से जानते थे। खेती करने का प्राय यहाँ पे ये है कि उनको पता था कि ये वाला जो पौधा है ये बीज से उगेगा और ये वाला पौधा जो है वो जड़ से उगेगा, वो जान चुके थे। दे ऑल्सो हॉन्टेड एनिमल, जानवरों का शिकार भी करना सीख गए थे। तो ये सारे गुण जो है उन्हें सर्वाइव करने में हेल्प कर रहा था, ठीक है। तो इसीलिए उन्हें हम स्किल्ड गैदर कहने लगे। Now the most important is what the Sulaiman and Kirthar hill to the north west. तो अगर आप भारत का मैप देखोगे, अगर आपके पास होगा, बुक के अंदर आपको दिया भी गया, आप देखोगे तो उस मैप में नॉर्थ वेस्ट की तरफ, यानी इस साइड आप देखना तो वहां पे आपको सुलेमान और किरथार हिल दिखेगा। Now it is located in Pakistan. तो सुलेमान और किरथार हिल जो है, यहाँ पे सबसे पहले मेंस और वुमेन्स ने क्रॉप उगाया, ठीक है, फसल उगाई। किस चीज की फसल उगाई? बहुत इंपॉर्टेंट है, वीट और बैरली, वीट और बैरली मतलब गेहूं और जौ, इसकी खेती की 8000 साल पहले। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि सुलेमान और किरथार हिल जो कि नॉर्थ वेस्ट में है, अभी आप करेंटली पाकिस्तान की साइड देखना तो वहां पे आपको दिख जाएगा।
यहाँ पर वुमेन और मैन ने सबसे पहले क्रॉप्स उगाया। क्या दो क्रॉप्स उगाए थे? वीट और बैरली, यानी गेहूं और जौ। कब? 8000 साल पहले। दैट्स। इसके अलावा उन लोगों ने और क्या काम किया? इसके अलावा उन्होंने भेड़ बकरी पालना स्टार्ट कर दिया और गांव बसाना चालू कर दिया। सबसे important, the next important is the Garo hills. Garo hills आपको नॉर्थ ईस्ट साइड में दिख जाएगा, इस साइड दिखेगा आपको मैप में, मैप आप देख सकते हैं। गारो हिल्स की बात करें और विंध्यास जो कि आपका सेंट्रल इंडिया में पड़ता है, ठीक है। सो गारो हिल्स और सेंट्रल इंडिया, सॉरी विंध्या जो कि सेंट्रल इंडिया में बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए मैंने इन दोनों को हाईलाइट कर दिया। There were some of the other areas where agriculture develop, यानी वो ये वो जगह है जहां पे सबसे पहले खेती की गई, ठीक है। किस चीज की खेती की गई, इन्होंने ये भी बोला। देखिए हमें सुलेमान और किरथार हिल तो दिखा कि भाई यहाँ पे सबसे पहले लोगों ने वीट और बैरले उगाया 8000 साल पहले। इसके अलावा गारो हिल्स और विंध्या जो कि सेंट्रल इंडिया में, यहाँ पर भी खेती की गई, एग्रीकल्चर डेवलप हुआ। Now the most important thing कि यहाँ बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सबसे पहले क्या इंडिया में ही उगाया गया। No, we are talking about Indian history, not world history. तो यहाँ पे हम इंडिया की बात कर रहे हैं। The place where rice was first grown और to the north of Vindhyas, ठीक है। यहाँ पर जो है विंध्यास जो एक जगह है जो कि सेंट्रल इंडिया में, बीच मैप में आप देखिएगा, आपके बुक में ही है, आप पेज को आगे बढ़ाइएगा तो अभी मैं आपको मैप नहीं दिखा सकता हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले चावल की खेती की गई। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है कि विंध्यास जो कि सेंट्रल इंडिया में है, यहाँ पे चावल की खेती की गई थी और गारो हिल्स और विंध्यास दोनों पे खेती के प्रारूप मिलते हैं भाई कि यहाँ यहाँ पे खेती की गई थी। Now the next point is the river Indus and its tributaries. Now what is Indus and tributaries? Tributaries मतलब क्या होता है, एक बड़ी सी नदी आपको दिखेगी, जैसे मान लीजिए गंगा नदी है, उस गंगा नदी के अंदर और छोटी-छोटी नदियां बह रही होती है। आपको ऐसा वास्तविकता में दिखेगा कि गंगा नदी से छोटी-छोटी नदियां जो निकल रही है, बट एक्चुअली में हम मान के चलते हैं कि ये छोटी-छोटी नदियां जो एक बड़ी नदी में समाहित हो जाती है, बड़ी नदी में मिल जाती है, उन्हें हम ट्रिब्यूटरीज कहते हैं। सो इंडस नदी आपको दिख जाएगा मैप के अंदर। तो इंडस और उसके ट्रिब्यूटरीज, यहाँ पर सबसे पहले अबाउट 4700 साल पहले की बात करें तो यहाँ पे सबसे पहले लोग रहते थे। फिर यहाँ से लोग मूव ऑन कर गए। कहाँ मूव ऑन कर गए? गंगा नदी के किनारे। सो ढाई हजार साल पहले की बात करें, 2500 साल पहले की बात करें तो यहाँ पर सबसे पहले लोग बसे इंडस नदी के बाद, वहां से पलायन कर गए। तो गंगा और उसके ट्रिब्यूटरीज पे लोग बसने लग गए। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट ये आता है कि गंगा और उसके ट्रिब्यूटरीज को सन कहते हैं। प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एंड फॉर class 6 आपके लिए भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भाई गंगा और उसके ट्रिब्यूटरीज को क्या कहते हैं? सन। ट्रिब्यूटरीज मतलब एक बड़ी सी नदी जिसके अंदर बहुत सारी छोटी नदियां समाहित हो जा रही हैं, ठीक है, तो उन छोटी नदियों को ट्रिब्यूटरीज कहते हैं। तो इन एंशिएंट टाइम, पुराने टाइम की बात करें, the area located to this river to the south of the Ganga was known as Magadh, now laying in the state of Bihar.
तो उस टाइम लोग क्या समझते थे कि भाई, समझते नहीं, उनका मानना ही यही था और यही चीज़ था, रियलिटी थी कि भाई उन्होंने माना कि गंगा नदी के साउथ यानी दक्षिण भाग में जो शहर बसा हुआ है उसे मगध कहते थे वो लोग। नाउ ये मगध अभी कहाँ पर है? ये मगध अभी करेंटली बिहार स्टेट में है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी आप याद रख सकते हैं। Now the next point is what, why people travel. अब एक हो सकता है ना, अब लोग एक जगह बसे हुए हैं तो फिर वो दूसरी जगह मूव ही क्यों कर रहे हैं, क्या इंपॉर्टेंट सिटी है मूव करने की। तो यहाँ पे मैंने सारे पॉइंट्स मेंशन आउट किए हैं, आप वन टू वन पॉइंट्स को मैं समझाऊंगा और आप लिख सकते हैं, हाईलाइट कर सकते हैं। अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। तो men and women moved in a search of livelihood as also to escape from natural disasters like flood and drought. क्या मतलब है भाई, उस टाइम में क्या होता था कि भाई कभी ना कभी कोई प्राकृतिक आपदाएं आ जाती थी, लाइक बाढ़ आ गया या सूखा पड़ गया समथिंग, तो उससे बचने के लिए आदमी को, है ना, लोगों को अपने जीवन निर्वाह करने के लिए एक जगह से दूसरी जगह मूव करना पड़ता था। Sometimes men marched in armies conquering other lands. अब उस टाइम क्या होता था, उस टाइम भी क्या होता था, संघर्ष चलता था एक ग्रुप के लोगों में और दूसरे ग्रुप के लोगों में। वो चाहते थे कि भाई हम जीते और तुम्हारी जगह पे हम जाके रहे, ऐसा कुछ सीन। तो भाई अब उसके लिए क्या होता था, एक झुंड के लोग, है ना, पुरुष हो जो भी हो, तो वो दूसरे झुंड के लोगों से लड़ते थे और उनकी जगह पे कब्जा करते थे। दैट्स, ये उस टाइम से चलता रहा है, उसे संघर्ष कहते हैं। Now the merchant traveled with caravans or ship carrying valuable goods from place to place. अब क्या होता था, जो व्यापारी होते थे वो एक जगह से सामान लेके दूसरी जगह जाते थे, ठीक है, बेचने के लिए, तो वो व्यापारी ट्रेवल करते थे। Religious teachers walk from village to village. अब जो रिलीजियस टीचर्स थे वो विलेज टू विलेज जाते थे। किस लिए जाते थे भाई, अपने धर्म का प्रचार प्रसार करने जाते थे, समझाने जाते थे कि किस तरीके से इस धर्म का पालन करना है, ठीक है, सो वो समझाने जाते थे। दूसरा क्या है, some people perhaps travel driven by the spirit of adventure wanting to discover new exciting places. अब कुछ थे जिनको डिस्कवरी करनी थी भाई, खोज करना था, मैं जानना चाहता हूं कि वहां पे क्या था क्या है, ठीक है, सो इसके खोज में उस टाइम भी लोग मूव ऑन करते थे, ठीक है। सो ये हो गया वाई पीपल ट्रेवल के अंदर ये सारे points. Now the effect of travelling. अब जो लोग एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल कर रहे हैं, इसका कुछ ना कुछ तो फर्क पड़ेगा। क्या फर्क पड़ा, let's see. So the effect of traveling is hills, mountain and sea from the natural frontiers of subcontinent. While it was difficult to cross the frontiers, who wanted could and did scale the mountains and cross the areas. देखिए आज के समय में किसी पहाड़ के ऊपर चढ़ना और आज से 100 साल पहले किसी पहाड़ पे चढ़ना, किसी नदी को क्रॉस करना, इट्स प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल जैसा लगता है, बिकॉज कि उस टाइम हमारे पास वो चीजें, वो संसाधन, वो तरीके नहीं थे, बट आज के डेट में है। तो लोग क्या करते थे जिन्होंने, अब देखो इफेक्ट क्या आया कि भाई हम किसी भी पहाड़ को आसानी से ट्रेवल कर पा रहे हैं, चढ़ पा रहे हैं और दूसरी जगह पे जा पा रहे हैं। एक बेनिफिट तो ये हो गया, क्यों? क्योंकि हमें किसी रास्ते को क्रॉस तो करना है, तो एटलीस्ट हम किसी नदी को क्रॉस करना सीख रहे हैं, किसी पहाड़ पे चढ़ना सीख रहे हैं, that's all are important. Now people.
People from across the frontiers also came into subcontinent and settled here. Second point, when people traveled and crosses some mountains and all, so जहां पे वो जाते उन्हें जगह अच्छी लगी तो वो वहां पे बस जाते। अगर उनके पास उनको लगता है कि यहाँ पे अच्छे रिसोर्सेस है हमारे जीवन निर्वाह के लिए, तो they settled here. So next point is what? This movement of people enriched our culture and tradition. We see that India, uh, have lots of culture. Why? क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक ही साथ बहुत सारे किस्म के लोग रहते हैं, लाइक बहुत सारे धर्म के लोग रहते हैं, ठीक है, और इन धर्मों के अंदर भी हम अलग-अलग तरह के कल्चर्स देखने को मिलते हैं। सो बिकॉज ये क्या करते हैं, जब एक प्रकार के लोग दूसरी जगह मूव करते हैं, वहां बसते हैं, तो उनके कल्चर में चेंज आता है। कल्चर में चेंज लाइक वो अलग-अलग तरह के त्योहार मनाते हैं, अलग-अलग तरह के कपड़े, म्यूजिक्स में चेंज आ जाता है, खाने में चेंज आ जाता है, दैट्स ऑल। ये क्या करता है, वहां के कल्चर को इनरिच्ड कर देता है, ठीक है, बढ़ा देता है। इनरिच मतलब बढ़ाना, उसको विस्तार करना, दैट्स ऑल। सो सेकंड पॉइंट भी आपका इसी में कवर हो गया। People have shared new way of carving stone. जब लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, उनके पास जो भी स्किल है वो वहां पे शो करते हैं। लाइक स्टोन की नक्काशी करना, उस टाइम पत्थरों की नक्काशी करना बहुत इंपॉर्टेंट कला माना जाता था। Composing of music, even cooking, आप राजस्थान वगैरह जाएंगे तो आपको पता चलेगा ओल्ड म्यूजिक क्या होते हैं, ठीक है। तो इवन देखिए, इंडिया ट्रैवल करना बहुत ज़रूरी है। मैं सबको बोलता हूँ इंडिया ट्रैवल करो, बहुत मज़ा आता है, कहीं बाहर बाहर जाने की ज़रूरत नहीं, इंडिया में बहुत कुछ है, ठीक है। So even cooking food for several hundred of years, और खाने में मतलब अलग अलग वैरायटी के खाने वगैरह, ठीक है। तो हमारी मम्मी वगैरह तो एक ही प्रकार के खाने घर में बनाते हैं, हम बोर हो जाते हैं तो बाहर जाते हैं खाने के लिए। बट हम देखते हैं कि लोग इतने तरह के खाने बनाना सीखे कैसे। That's all are, uh, starting from here that कि कल्चर इनरिच्ड हुआ, लोग आपस में मिले, कल्चर इनरिच्ड हुआ। Now the name of the land, now we gonna see that कि इंडिया नाम कैसे पड़ा, भारत नाम कैसे पड़ा, बहुत important. So the two word we often use for our country as India and Bharat. ज्यादातर हम दो वर्ड यूज करते हैं, इंडिया और भारत, और हिंदुस्तान एंड ऑल वो अलग बात है, वो अपनी हिस्ट्री है अलग। So we see India and Bharat. Okay, so first we see India. The word India comes from Indus. बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है कि भाई इंडिया इंडस नदी से आया, जिसे हिंदी में सिंधु कहा जाता था। सिंधु एक संस्कृत वर्ड है, ठीक है। और सिंधु जो हमारे ईरानियन थे और ग्रीक, उनको भाई बोलने में बड़ी तकलीफ होती थी, भाई सिंधु कैसे बोले, तो वो उसे हिंदू भी बोलने लग गए थे, भाई यार साइलेंट कर दिया, हिंदू बोलने लग गए। तो इसी इंडस से इंडिया बन गया, ठीक है। So who came through the northwest about 2500 years ago and were familiar with the Indus called it Hindos and Indos. Okay, तो 2500 साल पहले जो ईरानियन और ग्रीक आए थे, ठीक है, वो फैमिलियर थे इंडस नदी से, जिसे वो हिंदोस और इंडोस कहते थे। और उसके ईस्ट में जो एरिया पड़ता था, सो इंडस नदी के ईस्ट में भारत है, तो उसे वो लोग इंडिया कहने लग गए। That's this is the history. तो आपको पता चल गया, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप किसी को बता सकते हो भाई इंडिया नाम बता किसने रखा, कैसे बना, तो प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Now the name Bharat, now the where the the name Bharat comes from. तो भारत आया आपका नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट के लोग बोलते थे बेसिकली उस टाइम के, बट एक्चुअली में ये ऋग्वेद में मेंशन है। ऋग्वेद क्या है, हमारे पास बहुत सारे तरह के वेद हैं, ऋग्वेद, अथर्ववेद, ठीक है। सो दैट्स ऑल, वेद के बारे में आगे हमारे नेक्स्ट चैप्टर में आएगा। तो Rigveda, the earliest composition in Sanskrit about 3500 years ago. तो ऋग्वेद जो है वो बहुत अर्लीस्ट कंपोजिशन है, लगभग 3500 साल पहले जो संस्कृत में लिखा गया था, ठीक है। सो <clears throat> इसके अंदर मेंशन है भाई भारत, भारत बोला जाता था इंडिया को, तो यहाँ से भारत वर्ड आया। सो समझ में आ गया, दोनों हिस्ट्री आपको पता चल गई। नाउ लेट्स सी कि भाई फाइंडिंग अबाउट द पास्ट, हमने पास्ट में क्या प्राप्त किया, क्या क्या मिला पास्ट से। तो पहली चीज बुक, बहुत इंपॉर्टेंट बुक, ठीक है। तो the book that were written long ago, एक किताब जो बहुत साल पहले लिखी गई थी, बहुत साल मतलब हजारों साल पहले की बात करते हैं। दीज आर कॉल्ड मनुस्क्रिप्ट, इन्हें मनुस्क्रिप्ट कहा जाता था, ठीक है। Manuscript, so most important, manuscript और इंस्क्रिप्शन बहुत इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से कि भाई उस टाइम पे जो बुक मिला वो मनुस्क्रिप्ट था। मनुस्क्रिप्ट के बारे में दो पॉइंट तीन पॉइंट है जो आपको प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है। पहला क्या है कि मनुस्क्रिप्ट जो है इसके अंदर जो मनु वर्ड है ये लैटिन वर्ड है और इसका मतलब होता है हैंड, और मनुस्क्रिप्ट हिंदी में बोले तो हस्तलिपि, जो हाथ से लिखी गई हो। तो कैसे लिखते थे हाथ पे, let's see, because they were written by hand. Manuscript मतलब वो हाथ से लिखा गया था, बहुत इंपॉर्टेंट है ये point. These were usually written, written on palm leaf, भाई ताड़ के जो पत्ते होते थे उस पर लिखा जाता था, ताड़ का पत्ता उसे तोड़ा जाता था, सुखाया जाता था, गांठ बांधी दी जाती थी और उसके बाद उस पर लिखा जाता था, ठीक है। जो भी थे वो लिखते थे। तो मेनली मनुस्क्रिप्ट जो है मेनली तौर पर ये देखा गया कि भाई ज्यादातर मनुस्क्रिप्ट 90% मनुस्क्रिप्ट जो थे वो संस्कृत में थे, कुछ हमारा तमिल में था और कुछ जो है वो हमारा डायरेक्ट लैंग्वेज थे। तो हम अभी आगे देखेंगे प्राकृत में। तो on specially prepared on bark of tree known as birch. Birch क्या है, यहाँ पे मैंने ये भी बोल दिया, बिर्च का यहाँ पे सॉरी हाईलाइट हो गया। It is grown in Himalayas. जो बिर्च है, ठीक है, ये बिर्च हिमालयाज में उगते हैं और बिर्च जो है उस ट्री के, बिर्च मतलब एक ट्री है, उसका जो बार्क होता है, छिलका होता है, उसको निकाल लिया जाता था, सुखाया जाता था और उसके ऊपर लिखा जाता था, ठीक है। You can Google Google it that palm leaf कैसा दिखता है, बिर्च लीफ कैसा दिखता है, ठीक है। If you are curious about this point, palm leaf कैसा दिखता है। तो manuscript was written about thousand years ago, हजार साल पहले। अब हजार साल पहले कोई चीज लिखी गई है और वो अभी तक हमारे पास है, तो ये तो बहुत इम्पॉसिबल जैसी बात लगती है। हजार साल पहले, हम एक साल पहले कोई किताब अपना नोट्स वगैरह बनाते वो गुम हो जाता है, और हजार साल पहले लिखी गई किताब अभी भी सर्वाइव कर रही है। तो लेट्स सी कैसे कर रही है। तो manuscript was written thousand years ago. Over the years many manuscript were written by the insects.
Some were destroyed but many have survived, often preserved in temple and monastery. There are two word, monasteries क्या होता है, बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं। मोनेस्ट्रीज के बारे में डिटेल में तो वैसे सेकंड चैप्टर में आएगा, बट मैं वर्ड बताता हूँ मोनेस्ट्रीज है क्या। तो हजार साल पहले जो मनुस्क्रिप्ट लिखा गया था उसे सर्वाइव करना बहुत इम्पॉसिबल बात लगती है, क्यों कुछ मनुस्क्रिप्ट को कीड़े मकोड़ों ने खा लिए, कुछ को डिस्ट्रॉय कर दिया गया, लेकिन कुछ सर्वाइव कर गए जो कि मंदिरों में सेव हो गए और कुछ मोनेस्ट्रीज में सेव हो गए, लाइक मठों में। मठ समझते हैं ये वो जगह थे जहाँ पे जो धार्मिक गुरु वगैरह थे, जो ट्रैवल करते थे, वो इन मोनेस्ट्रीज वगैरह में रुका करते थे, ठीक है। मेनली आपको मोनेस्ट्रीज का जिक्र बुद्ध के टाइम के ज्यादा देखने को मिलेगा कि जब भगवान बुद्ध और उन अपना धर्म प्रचार प्रसार कर रहे थे, जा रहे थे, उनके जो लोग थे बुद्ध धर्म का प्रचार प्रसार कर रहे थे, वो लोग मठों में रुकते थे। मठ आपको सिक्किम साइड बहुत देखने को मिलेगा। तो this book dealt with all kind of subjects. अब इस बुक के अंदर होता क्या था भाई, मनुस्क्रिप्ट में क्या लिखा जाता था? इसके अंदर होते थे रिलीजियस बिलीफ एंड प्रैक्टिस, जो धार्मिक, अ, मान्यताएं हैं, ठीक है, कैसे फॉलो करना है, दैट्स ऑल। राजा कैसे रहते थे, रानी कैसे रहती थी, मेडिसिन के जिक्र होते थे, साइंस के बारे में होता था। Beside there were epics poem, इसके अलावा मनुस्क्रिप्ट में पोएम्स लिखे गए थे, प्लेज होते थे, नाटक जो उस टाइम, अ, किए जाते थे लोगों द्वारा। Many of these were written in Sanskrit, uh, were in Prakrit, Prakrit is a common language, ठीक है, एंड तमिल, ठीक है, मोस्टली 90% संस्कृत में ही होते थे, ऐसा हम बोल रहे हैं, ठीक है, बोल नहीं रहे हैं। Now the second thing, book के अलावा जो हमें पास से मिल रहा है वो है इंस्क्रिप्शन। इंस्क्रिप्शन क्या होता है? So these are the writing on relatively hard surface such as stone and metal. उस टाइम जो राजा और रानियां थी, जब वो कोई भी चीज जीत, मतलब कोई युद्ध या कोई बैटल जीत जाते थे या कोई भी वो बड़ा काम करते थे, तो वो क्या करते थे, उसको कहाँ पे, स्टोन में, ठीक है, और स्टोन के अलावा और हम बोल सकते हैं मेटल में, ठीक है, इन दोनों में लिखवा दिया करते थे कोई सिंबल के थ्रू या कोई लाइंस के थ्रू। इसके अलावा राजा क्या करता था, इसके अलावा राजा एक काम क्या करता था कि वो, वो इंस्ट्रक्शंस लिखवा देता था जो लोगों को फॉलो करना है, उसे पढ़े और लोग फॉलो करें, इसलिए वो ये चीज लिखवा देता था। इसके अलावा there are other kind of inscription as well where man and women including king and queen recorded they like victory, ठीक है, वही बात जो मैंने बोली वही चीज लिखा हुआ है। इसके में मतलब अब मन-, अ, इंस्क्रिप्शन में होता क्या था, इंस्क्रिप्शन में होता था सिंबल, टेक्स्ट एंड ऑल, और इस मेथड को बोलते थे डेसिफरमेंट। बहुत इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से। तो the way we gonna read और डिकोडेड द इंस्क्रिप्शन, डिकोडेड मतलब अब कोई पत्थर है और उसके ऊपर कोई सिंबल बना दिया गया है कुछ समथिंग, ठीक है, अब उस सिंबल को डिकोड करना है। अब इस डिकोड करने के तरीके को हम डेसिफरमेंट कहते हैं, या उस पे जो चीज लिखा हुआ है, जिस लैंग्वेज में लिखा हुआ है उस लैंग्वेज को पढ़ना, दिस इज डेसिफरमेंट। आप ग्रीक के बारे में जब आप हिस्ट्री में पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा अच्छे से कि भाई कैसे ग्रीक में चीजों को डिकोड किया जाता था, स्टोन में लिखा गया है कुछ भी लिख देते थे भाई उनको डिकोड करना। So the way we gonna read inscription is decipherment.
ठीक है, बस आपको ये याद रखना है, ठीक है। मतलब archaeology, what do mean by archaeology? तो भाई अब पास्ट में क्या होता था, लोग जो चीज बनाते थे उसका इस्तेमाल करते थे, ठीक है, फिर वो डिस्ट्रॉय हो गए। जैसे, अ, building, stones, bricks, paintings, sculpture, tools, weapon, pots, pens, ornaments, coins. Some of these object by made by stone, others by bone, baked clay और metal. Those who study these objects are called archaeologist. Archaeologist कौन है? जो पास्ट में मौजूद उन चीजों के बारे में पढ़ते हैं या उन्हें खोजते हैं, उन्हें हम आर्कियोलॉजी कहते हैं। पास्ट में मौजूद चीजें मतलब पास्ट में जो लोगों ने चीजें इस्तेमाल करी, लाइक, uh, स्टोन के टूल्स हम देखते हैं, किस प्रकार के घर में रहते हैं, लाइक हड़प्पा सभ्यता एंड ऑल हम आगे पढ़ेंगे। स्टोन, पत्थर जिसका इस्तेमाल वो किया करते थे, ठीक है। Let's just, uh, stop my wifi, okay, forget that. So let's see. तो ये हो गया, ये आर्कियोलॉजिस्ट कहलाते हैं। इसमें और कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है, आप समझ गए कि भाई those who study our past is known as archaeologist. और पास्ट में वो क्या पढ़ते थे भाई, वो क्या जानते हैं, वो जानते हैं कि भाई किस प्रकार के बिल्डिंग्स में हमारे पास के लोग रहते थे, sculpture, tools, weapons and all, जिससे वो जानवरों का शिकार करते थे। वन पास्ट और मैनी, हमारा एक पास्ट है या ज्यादा, इसे तो हम आगे देखेंगे, ये आपके लिए क्वेश्चन के तौर पे ही हो गया। तो वन पास्ट और many, so we basically say that we have a many past, बहुत सारा लंबा पास्ट पढ़ना है हमें, तो बहुत बड़ा पास्ट है हमारा, फ्रीडम स्ट्रगल एंड ऑल सब बहुत कुछ पास्ट में ही आता है। तो what do dates mean, dates का मतलब समझते हैं भाई, ये एसी लिखा हुआ है, 500 बीसी लिखा हुआ है, क्या मतलब है, कहाँ से आया, बहुत जरूरी है। सो ये सब चीजें फंडामेंटल यहाँ से स्टार्ट हुआ। तो दैट्स वाई कि एक यूपीएससी एस्पिरेंट को भी class 6 से क्यों पढ़ना चाहिए, ये यहीं से आता है। तो व्हाट डू डेट्स मीन, हम डेट से क्या समझते हैं? सो डेट यहाँ से स्टार्ट होता है। This year are counted from the date generally assigned to the birth of Jesus Christ. तो जब जीसस का जन्म हुआ, जीसस के जन्म से पहले के डेट को क्या बोलते थे? बिफोर, बिफोर जीसस, यानी वो बीसी बोलते थे, यानी बिफोर क्राइस्ट, मतलब जीसस के जन्म से पहले के जितने भी डेट्स थे उन सबको हम क्या कहने लग गए भाई, बीसी। यानी जहां पे लिखा है 600 बीसी, इसका मतलब हो गया कि जीसस के जन्म से 600 साल पहले की बात है, बस, ठीक है। फिर जीसस के जन्म के बाद, ये ईयर है जीसस का जन्म, जन्म जब भगवान का जन्म हुआ, ठीक है, तो जीसस भगवान का जो जन्म हुआ उसके बाद का जो डेट है उसे हम बोलने लगे एडी, एमिनो डोमिनी, लैटिन वर्ड है, इसका मतलब होता है in the year of the God. अब हम भगवान के साल में आ गए, ठीक है। तो एडी का मतलब ये है, तो एडी का मतलब आप समझ गए जीसस के जन्म के बाद का टाइम, और बीसी का मतलब जीसस के जन्म से पहले का टाइम। बट ये थोड़ा क्या हो गया, लोगों ने इसे धार्मिक एंगल से देखा तो उन्होंने कहा कि नहीं भाई ये मतलब नहीं होगा, तो दूसरा रखो। तो दूसरा मतलब सीई बोल, बोलने लग गए और एक बीसीई बोलने लग गए। तो पहले क्या था, पहले बीसी था और एडी था। बीसी को क्या बोलने लग गए, सीई, ठीक है, नो नो नो, बीसी को बोलने लगे बीसीई, और एडी को बोलने लग गए सीई। तो बीसी का मतलब हो गया बिफोर क्राइस्ट, ठीक है, सो बीसीई, और एडी एमिनो डोमिनी का मतलब हो गया कॉमन एरा, ठीक है। So before common era and common era. C का मतलब है कॉमन एरा, कॉमन एरा मतलब एडी से, कॉमन एरा का मतलब भगवान के जन्म के टाइम से चलता आ रहा है। एंड बीसीई का मतलब क्या हो गया, बिफोर कॉमन एरा, मतलब भगवान के जन्म, जीसस के जन्म से पहले का टाइम। तो यहाँ से आपको ये चीज समझ में आ गया। और सबसे पहले ये ईयर वगैरह का जो मेंशन आउट था ये भी आ जाता है, कहाँ से स्टार्ट हुआ, तो it's start from Gregorian calendar, ठीक है, ये भी आप याद रख सकते हैं। I do not know the exact spelling of Gregorian calendar, तो आप ये याद रख सकते हैं कि भाई ग्रेगोरियन कैलेंडर समथिंग, uh, इसमें सबसे पहले ईयर्स मेंशन आउट किया गया था और लगभग सौ साल पहले की ही बात करें, हाँ ठीक है। तो ये यहाँ आपको समझ में आ गया, आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा, मैंने पॉइंट सारे हाईलाइट कर दिए हैं। सो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। आई होप कि आपको समझ में आया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए चैप्टर के साथ, तो चैनल को सब्सक्राइब तो करना ही है यार। ठीक है।